हलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? अच्छे हो ना? आज तक आप लोग बहुत सारे लाइफ स्किल्स मतलब जीवन कौशल सीख चुके हैं तो आज हम एक और बहुत ही इंपोर्टेंट लाइफ स्किल्स के बारे में चर्चा करेंगे जिसका नाम है Road Safety Rules, मतलब सडक सुरक्षा नियम अब आप लोग घर से बाहर निकलते हैं खेलने के लिए हम लोग सडक पर चलते भी हैं, गाडियों में ट्रेवल भी करते हैं ठीक है, और हम लोग आए दिन बहुत सारे Traffic Signs, Traffic Lights ये सब भी देखते हैं लेकिन हमको उन सब के Rules के बारे में जानकारी होना बहुत आविश्यक है ताकि हम उन Rules को Follow कर सकें, उन नियमों का पालन कर सकें तो चलिए आज हम इनी Rules के बारे में सीखते हैं सबसे पहला है हमारा Traffic Light Traffic Light आप लोगों ने हर सिगनल पर देखी ही होगी Red Light, Yellow Light, Green Light आप लोग यह भी देखते हैं कि Red Light होते ही कास रुख जाती है Green Light होते ही गारियां चल पड़ती है तो Red Light means Stop, लाल मतलब रुख जाये Yellow means Slow Down, Peely मतलब रुखने के लिए तयार Green means Go, हरी मतलब चलिए अब हम कुछ सीखेंगे Safety Rules on the Road कुछ rules आप लोगों को पता ही होंगे जैसे Always Walk on Footpath आपको Footpath पर ही चलना चाहिए कभी भी सड़क के बीच में नहीं चलना चाहिए Never run while crossing the road सड़क पार करते समय कभी भी दोड़ना नहीं चाहिए And cross the road only at zebra crossing Zebra crossing पर ही सड़क पार करनी चाहिए तो सबसे पहले हम देखते हैं Zebra crossing से संबंदित नियम अच्छा बच्चों, इस crossing का नाम zebra crossing क्यों है? ये lines देखकर आपको कोई याद आ रहा है, कोई जानवर जी माम, zebra Very good Zebra में भी ऐसी ही stripes होती है न, white, black, white, black और सड़क पर भी ऐसी stripes बनाई है White, black, white, black, alternative colors तो इसलिए इसे zebra crossing का नाम दिया गया है तो सबसे important बात कि आप लोगों को हमेशा सड़क zebra crossing पर ही पार करनी चाहिए Cross the road at only zebra crossing Second important बात Hold hands while crossing the road सड़क पार करते समय हाथ पकड़ना चाहिए You can ask your small child to hold the hands of parents, siblings और guardian while crossing the road आप अपने छोटे बच्चे को सड़क पार करते समय माता-पिता, भाई-बहन या अभिभावक का हाथ पकड़ने के लिए कह सकते हैं तीसरी और सबसे important बात We should not play on the road हमें सड़क पर खेलना नहीं चाहिए Also, we should not run on the road इसके अलावा हमें सड़क पर भागना भी नहीं चाहिए अच्छा, अब हम सड़क लेकिन पार कैसे करें? ठीक है? तो इसका सबसे असान तरीका Look right, left, then again right before crossing road मतलब, पहले आप right में देखिए then left में देखिए then again right में देखिए और सिर्फ देख के छोड़ना ही नहीं है आप ये देखिए कि कोई vehicle आ तो नहीं रहा अगर कोई vehicle आ रहा है तो आप वहीं रुख जाईए और उस vehicle को pass होने के लिए time दीजिए and then you should cross the road सिर्फ scooters और bikes के लिए ही होता है अगर आप bicycle चला रहे हैं तो भी आपको helmet पहनना चाहिए Wearing a helmet is the most effective way of reducing head injuries resulted from motorcycle and bicycle crashes helmet पहनना, motorcycle और cycle दुरगटनाओं से होने वाली सर की चोटों को कम करने का सबसे प्रभावी तरीका है अब हम पढ़ेंगे कुछ traffic signs के बारे में ऐसे boats आपने सडक पर चलते हुए road sites पर बहुत सारे boats देखे होंगे तो आज हम कुछ important traffic symbols के बारे में traffic signs के बारे में जानकारी खटा करेंगे सबसे पहला sign है no horn, horn ना बजाएं तो देखिए आप देख रहे हैं चित्र में, left में एक horn बना हुए और उसके ओपर ऐसे एक red line लगी हुई है तो that is the symbol of no horn second is एक circle में नीचे speed limit numbers लिखा हुए और उपर गाड़ी बनी हुई है तो that is the sign of speed limit गती सीमा तो जो भी vehicle का वो symbol बना होता है यानि कि उस vehicle के लिए वो वाली speed limit है जैसे इस picture में car के लिए speed limit है 70 और जो बड़े vehicles हैं like truck उसके लिए speed limit है 40 next traffic sign is no parking parking नहीं जगा जगा लोग इदर उदर गाड़ी आपनी पार्क कर देते हैं तो उस चीज के लिए no parking का sign लगाया जाता है और हमारे लिए सबसे important school ahead, school आगे आप अपने school के बाहर भी देखेंगे तो वहाँ भी एक ऐसा sign traffic sign का board लगा होगा इसका मतलब है यह आगे school है आप अपना vehicle slow down कर लीजिए ध्यान से vehicle चलाईए चलिए, अब हम एक बहुत important चीज के बारे में देखेंगे that is driving license driving license is an important document in India because it gives citizens the permission to drive driving license भारत में एक महत्वपून दस्तावेज है क्योंकि यह नागरिकों को वहाँ चलाने की अनुमती देता है driving license 18 वर्ष की उम्र के बाद ही बनता है तो इसका मतलब हम 18 वर्ष से पहले कोई भी वीकल नहीं चला सकते, तो बच्चों आज इस वीडियो से आपने क्या सीखा कि हमें यह सब traffic rules को follow करना चाहिए क्यों? क्योंकि यह हमारी safety के लिए है और हमारी family की safety के लिए और साथ-साथ अगर हम इन्हें follow करेंगे तो हम दूसरों की safety का भी ध्यान रख सकते हैं तो आज के लिए इतना ही थैंक यू, वव ग्रेट दे, बाई बाई बेट